आंवला का सीज़न हो और अचार ना बने, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। मगर अचार में बहुत तेल होने की वजह से हम उसे खाना नहीं चाहते और बहुत मेहनत होती है बनाने में, तो उसे बनाना भी नहीं चाहते। तो आज आपकी सारी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन लेकर आई हूँ। सिर्फ दो चम्मच तेल और दस मिनट में हम बनाएंगे एकदम मज़ेदार सा इंस्टेंट आंवला अचार, जिसमें ना कोई बॉयल करने की ज़रूरत है और ना ही कोई स्टीम, और हम आंवला के सारे बेनिफिट्स को ले सकते हैं।
Welcome to homemade happiness with Manisha. तो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं।
Instant amlaacharbananekirecipe के लिए मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम आंवला लिया है और इसको मैंने अच्छे से वॉश करके और पोंछ लिया है। अब हम इसको कद्दूकस करेंगे। मैंने यहाँ पर मोटे वाले कद्दूकस से इसको ग्रेट कर लिया है और उसके बाद मैंने यहाँ पर चार हरी मिर्च ली है जिसको मैंने छोटा चॉप कर लिया है। तीन इंच अदरक का टुकड़ा लिया था, उसको भी मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब हम मसाला प्रिपेयर करेंगे, जिसके लिए मैंने दो बड़े चम्मच लिया है मोटी वाली सौंफ, दो बड़े चम्मच ले रही हूँ पीली सरसों, एक छोटा चम्मच लिया है मैंने मेथी के दाने, और ये मार्केट में राई दाल आती है, अगर आपके पास पीली वाली सरसों नहीं है तो आप ये भी यूज़ कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। अब मैं ये मसालों को एकदम लो फ्लेम पर रोस्ट कर रही हूँ। हल्का सा हमें इसे रोस्ट करना है ताकि जो भी मसाले में हल्का फुल्का मॉइस्चर हो वो निकल जाए। बस तीन से चार मिनट ही लगेंगे, बस हम इसको हल्की फ्लेम पर ही रोस्ट करेंगे। तो इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आने लग गई है। हमें बहुत ज़्यादा इसे भूनना नहीं है कि कलर चेंज हो, बस हल्का सा इसमें से अरोमा आने लग जाए तो हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और मसाले ठंडे करके फिर हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो मसाले मेरे ठंडे हो गए हैं। अब मैं इसको मिक्सी जार में डालकर इसको दरदरा सा पीस रही हूँ। हमें इसका फाइन पाउडर नहीं बनाना है, बस ऐसे ही हम इसे दरदरा सा पीस कर रेडी कर लेंगे। तो मसाला रेडी हो गया है। अब हम फटाफट से अचार बनाते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पर एक पैन को गर्म करने रख दिया है। उसमें दो बड़े चम्मच डाल रही हूँ तेल और इसमें मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है। सरसों के तेल में अचार का बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। साथ ही मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच हींग। हींग से भी बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा अचार में। और जो हरी मिर्च काट के रखी थी, अदरक काट के रखी थी, उसको मैंने इसमें डाल दिया। बस इसे दस सेकंड के करीब हम ऑयल में भून लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, बस दस सेकंड में ही ये हो जाएगा। और साथ ही मैं अब ऐड कर रही हूँ जो ग्रेट किए हुए आंवला हमने रखे थे वो। आप चाहें तो इसमें कच्ची हल्दी भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। अब ये जो मसाला हमने बनाया था वो मैं चार बड़े चम्मच इसमें डाल रही हूँ, आप कम या ज़्यादा अपने टेस्ट से कर सकते हैं। दो छोटे चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, दो बड़े चम्मच डाल रही हूँ कश्मीरी रेड चिली पाउडर, ये भी आप अपने टेस्ट से एडजस्ट कर सकते हैं। और सॉल्ट डाल दिया है मैंने दो छोटे चम्मच, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली इसे भी एडजस्ट कर सकते हैं। हम सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। फ्लेम को मैंने अभी लो पर रखा हुआ है, बस हल्का सा मिक्स करने के बाद मैं फ्लेम को ऑफ कर दूंगी। हमें इसमें आंवला को कुक नहीं करना है, बस हम एक मिनट में ही गैस को ऑफ कर देंगे। बस हल्की गर्माहट से जो आंवला है उसके जूसेस थोड़े से रिलीज़ हो जाएंगे तो बहुत ही टेस्टी सा अचार बनेगा। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल सकते हैं, लेकिन ना ये वैसे ही आंवला खट्टा है और हमने थोड़ी सी सरसों भी यूज़ की है इसमें, तो वो इसमें खटाई अच्छे से आ जाएगी। आप इसे तुरंत बना के एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है ये इमीडिएटली भी और धीरे धीरे से इसका टेस्ट और भी इन्हांस होता जाएगा। अगर आपके पास धूप की फैसिलिटी है तो आप इसको खुले में ही ऐसे ही थोड़ी देर के लिए धूप में रख दें, नहीं तो इसको एकदम कम्प्लीटली ठंडा होने पर एक साफ बॉटल में इसको स्टोर करके आप आराम से एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको फ्रिज में नहीं रखना है तो इसको वन वीक तक आप बाहर रख के भी एंजॉय कर सकते हैं। हमने इसमें तेल बहुत ही कम डाला है, इसलिए वो काफ़ी टाइम तक नहीं चलेगा अगर हम रूम टेम्परेचर पे रखेंगे तो। और फ्रिज में अगर आप इसको स्टोर करते हैं तो आराम से तीन से चार महीने तक आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो लीजिए हमारा एकदम मज़ेदार सा लो कैलोरी वाला इंस्टेंट आंवला अचार रेडी हो गया है। बिगनर्स भी इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। आप भी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपने फीडबैक मेरे साथ शेयर करें। मैंने आंवले के अचार की एक और रेसिपी आपके साथ शेयर की थी। साथ ही बहुत सारे इंस्टेंट अचार जैसे नींबू के छिलके का अचार, पानी वाली हरी मिर्च का अचार, प्याज का, बीटरूट का और कच्ची हल्दी का अचार, सबकी रेसिपीज आप मेरे अचार वाले प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी।
अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मुझे सपोर्ट करें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.